लेह मनाली शिमला का सफर खत्रों और रोमांच भरा है लेकिन रोमांच तब और भी बढ़ जाता है जब इस सफर किसी खास मकसद से किया जाए पंद्रा देशों के 45 लोगों ने पर्या वरन सरक्षन का संदेश देने और न्यूजिलेंड के एक स्कूल के लिए चैरिटी जुटाने के मकसद से इस रूट पर सफर किया है दल के प्रमुख जौन स्टोक्स ने बताया कि पहाडी दर्नों और बरफ जोखिम भरी सडकों को पार कर वे मंडी पहुंचे है और के बिए शितोय का सलंग ज Wow we cannot करिया को ऑटो कर 750 के लिसले को है की ख्यम मैं हो जूशन एंड ऑग अनिवन मनेन प्रिव सार्मीन का स्कॉम यरी अूभर में अविफ फरो hail an अविक आपटोच उन दूख में आथे रफ़ान कमेंड़े लो, हम वब भी कार्ण है, क्जिते हैं अदुक्ष जए रिक्ष ओर के लिर अोड़ा था भी है वानीश की जात्क पैसी खया, टर्ण कानी नेद चुला है, ठाड़ता है ग्रापलिज से छाइब के ट्रौन से हम अगाने टौन एक्रण कार्ण ग्राण काशा है की ल न्यूजिलेंड निवासी, नाइजल एंड्रियूस ने बताया कि ये उनकी जिंदगी की सबसे रोमांचकारी यात्रा है। उनने कहा कि आटो में इस यात्रा को पूरा करना एक नया अनुभव था क्योंकि शहरों का वाहन माने जाने वाले आटो को कठिन भागौलिक परिस्तियों में इस्तेमाल किया गया है। इस दल की एकलाओती महिला सदसे निकी मकाय ने भी अपने अनुभव कुछ इस तरह से आचा किये। खत्रों और रोमान से भरा इन लोगों का ये सफर समापन की और है और इसके बाद ये सभी वापस अपने अपने देश लोट चाएंगे। डिडी न्यूस के लिए मंडी से अंकुश सूत की रिपोर्ट। झाल झाल झाल